दिल्ली की सबसे बड़ी और हाई प्रोफाइल चोरी की वारदात को आखिर पुलिस खोलने में काम्याब हो गई दरसल चत्यसगर की दुरुप पुलिस ने दिल्ली की जेवली सौप से जो 25 करोड रूपे के जेवर चुराये थे उनके मुख आरोपी सहित दो लोगों को गरपतार कर लिया है दरसल दिल्ली के जंगपूरा में सबसे बड़ी डेकैती हुई थी उम्राव सिंग एन महवीर परसाद जेवलर्स के यहाँ पर और दिल्ली की सबसे बड़ी चौरी की वारदात का मुख आरोपी है लोके स्री निवास इसने दिल्ली में इस चौरी की वारदात को बड़े ही सात्र राना धंक से अंजाम दिया था और इसके बाद ये फरार हो गया और पहुंच गया 36 गड़ के भिलाई में इस मरती नगर और वही रहने लगा चार्च में लगातार पुलिस जुटी हुई थी लगातार दबी से दे रही थी और 36 गड़ की पुलिस की मदद से दुर्ग से इसको गरपतार कर लिया गया और इसके पास से 18 किलो सोना जबत किया है इस सोने की कीमत 15 करोड बताई जा रही है यानि आदे से जादे की रकम इसके पास ही थी इसके साथ ही दूसरे जो आरोपी थे उनको भी पुलिस ने गरपतार किया है एक दूसरे जो आरोपी है उसका नाम है सिवाचंद्रवंसी जिसको बिलासपुरु पुलिस ने कवरदा से 23 लाग के जिवर के साथ गरपतार किया है भिलाई पुलिस दौरा दिली पुलिस को मामले की जो सूचना दी गई थी उसके बाद ही रायपुर पहुंच गई थी और इसके बाद रायपुर पुलिस टीम और दिली पुलिस की टीम देरात दुरुग पहुंच कर इस वारदात को अंजाम देती है और इनको गरपतार कर ल सामान भी ब्रामद कर लिया और इनको भी गरबतार कर लिया दरसल अलग अलग जहोप से जो समान मिला है वो दूसरी कई जगों से जो चोरी की आवादात इन लोगों ने दी ती की थी उसका भी मिला है दरसल लोकेश बहुत ही सातिर चोर है जिसकी तलास बिलासपूर पुलिस राजनाद गाहों पुलिस कर रही थी इससे पूरवी लोकेश ने साथ बड़ी चोरियों को अंजाम दिया था और दुर्के आकास गंगा में पारक जेवलर्स के यहां पे रही इसने बहुत बड़ी चोरियों को अंजाम दिया था उसका भी माल सत परतिसत जो है रिकावर कर लिया है पुलिस ने यानि कई मामलों की जो तलास थी वो पूरी वियक पुलिस की और दिल्ली पुलिस तो बिल्कुल इसको ढूंड रही थी और अब जन्गपूरा में जो क्रोडों की चौरी हुई थी उसका सारा समान रेकवर किया जा रहा है जादे तर तर तो कर लिया गया लेकिन और भी सारा समान रेकवर किया जाएगा इसमें ठरक किलो सोना और हिरे तो इसके पास सही मिले यानि एक बड़ी वारदात का खुला स सेयुक तुरूप से दिल्ले पूलिस और चतिसगड की पूलिस ने किया है दोस्तों आपका सोच से जरूर बताएं नौशकार